60 से 64 तक 5 सेक्शन है हमारे clubbing of income के ऊपर। ये है क्या और क्या चीज है? किसी और की income को अपनी income के अंदर इंक्लूड करना, इसको बोलते हैं clubbing of income. आय को किसी अन्य पर्सन, अन्य व्यक्ति की आय को अपनी आय के अंदर शामिल कर लेना, किसी और की income को हमारी income में शामिल करना, clubbing of income. जैसे फॉर एग्जांपल मेरी income का कैलकुलेशन कर रहे हैं हम ताकि उसके ऊपर टैक्स लगाया जा सके, तो मेरी income के अंदर किसी और की income को शामिल करना clubbing of income. लेकिन ऐसा क्यों करेंगे, क्या रीजन है? किसी और की income को उसकी income में शामिल करो ना, मेरी income में क्यों शामिल करेंगे? ओके, तो इसको हम एक एग्जांपल से लेते हैं। जैसे ये है मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स की जो है टोटल income कैलकुलेट कर रहे थे, तो हमने इसकी income ले ली। आपको पता ही है income के बहुत सारे 5 हेड है। हमने इसकी income फ्रॉम सैलरी ले ली, हमने इसकी income फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी ले ली, फिर हमने इसकी income फ्रॉम पीजीबीपी ले ली अगर ये बिजनेस भी करता है तो। फिर हमने देखा इसकी कोई income हो, income फ्रॉम कैपिटल गेन, वो ले ली, और फिर हमने इसकी income from other sources ले ली, अदर सोर्सेस। ठीक है, तो ये सारी income जो है हम इसकी ले रहे हैं, और इसको भी पता है, ये खुद ही मान लेते हैं मिस्टर पी जो है, मिस्टर एक्स जो है वो अपनी income कैलकुलेट कर रहा है, तो उसको पता है कि ये सारी income जोड़ के मेरी क्या आएगी, टोटल income, और उसके ऊपर फिर कुछ डिडक्शन वगैरह कुछ एग्जेम्पशन मिलती है, और उसके बाद में उस पर क्या लगेगा, टैक्स। ये income जितनी ज्यादा होगी टैक्स भी उतना ज्यादा लगेगा। तो वो क्या करता है, अपनी इस income पे ज्यादा टैक्स नहीं लगे, क्योंकि अगर स्लैब रेट भी लगाते हैं तो आपको पता ही है ना, 2.5 लाख रुपए से 5 लाख रुपए तक जो income tax की रेट है वो 5% है, और फिर 5 से 10 कितनी हो जाती है, सीधी 20%, और 10 लाख से किसी की ज्यादा income है तो सीधा 30% टैक्स लगता है। तो वो अपनी income को कम करने के लिए क्या करता है, अपनी कोई प्रॉपर्टी या अपनी कोई एसेट या कुछ ऐसा करता है, कुछ ऐसा कारनामा करने की कोशिश करता है कि अपनी कोई चीज किसी और को ट्रांसफर कर देता है, जिससे क्या होता है कि अब income सामने वाले की मानी जाएगी, क्योंकि कोई एसेट या कोई भी सोर्स जो है income का वो किसी और को ट्रांसफर कर दिया।
बट ट्रांसफर क्यों किया? क्या एक्चुअल ट्रांसफर है? नहीं, एक्चुअल ट्रांसफर होगा तो फिर किसी और की इनकम हम क्यों शामिल करेंगे? एक्चुअल ट्रांसफर नहीं था, वास्तविक हस्तांतरण नहीं था, वो इसलिए ट्रांसफर किया गया, उसका मकसद है ताकि, वो इसलिए ट्रांसफर किया गया ताकि जो हमारी इनकम है उसको क्या किया जा सके, थोड़ा कम और उसके ऊपर टैक्स कम लगे। तो फिर अगर ऐसा कोई ट्रांसफर किया है तो उस टैक्स को बचाने के लिए, अपनी इनकम को कम दिखाने के लिए, तो उस इनकम को जिसके नाम आपने करी है उसको हम वापस अपनी इनकम के अंदर शामिल कर लेंगे। और इसमें अधिकतर फैमिली मेंबर्स वगैरह होते हैं, clubbing of income में यही होता है, ठीक है। और इसके अलावा कुछ और रीजंस भी होते हैं, ठीक। तो एक एक करके हम इन सेक्शंस को करते हैं कि clubbing of income क्या होता है। clubbing of income मान लेते हैं ये है मिस्टर ए। मिस्टर ए ने क्या किया, मिस्टर ए के पास दो टैक्सी है। कितनी टैक्सी है? दो टैक्सी है मिस्टर ए के पास, ठीक है। मिस्टर ए ने क्या किया कि इसके पास दो टैक्सी पड़ी है, इसमें से इसने एक टैक्सी की, इसके बाद दो टैक्सी है, उसमें से वन टैक्सी की, एक टैक्सी की इनकम, उस टैक्सी से जो भी इनकम हो रही है वो इनकम किसको, टैक्सी ट्रांसफर नहीं करी, इनकम एक टैक्सी से होने वाली इनकम किसको ट्रांसफर कर दी, मिस्टर बी को। तो एक टैक्सी की जो इनकम है उसको ट्रांसफर कर दिया, बट ऑनरशिप, स्वामित्व not transferred, स्वामित्व ट्रांसफर नहीं किया। स्वामित्व मतलब ओनरशिप। टैक्सी, दोनों टैक्सी का ओनर अभी भी यही है, लेकिन एक टैक्सी की इनकम किसको ट्रांसफर कर दी, इसको। तो ये जो इनकम है, ये वाली इनकम, ये किसकी इनकम मानी जाएगी, इसकी इनकम मानी जाएगी। हम क्लबिंग कर देंगे, clubbing of income, कि भैया आपने एसेट तो ट्रांसफर करी नहीं, एसेट आपकी तो कमाई भी आपकी होनी चाहिए ना, उसकी कैसे हो गई, ये तो आप टैक्स बचाने के लिए कर रहे हो, तो इसको बोलते हैं clubbing of income. जब कोई इनकम तो ट्रांसफर कर दे but without transferring of asset, लेकिन संपत्ति ट्रांसफर ही नहीं करी। जब एसेट ही ट्रांसफर नहीं करी तो इनकम उसकी कैसे होगी, सामने वाले की आपकी होगी, भले ही वो प्राप्त भी कर रहा है एक्चुअल में मान लेते हैं तो भी आपकी मानी जाएगी। हो सकता है आपने हेल्प करने के लिए ऐसा कर दिया हो कि भैया ये ले टैक्सी और इससे जो भी इनकम होगी वो तेरी, लेकिन ये टैक्सी मेरी रहेगी, लेकिन इनकम तो वास्तव में उसको दे दी, लेकिन फिर भी आपकी इनकम मानी जाएगी। ये टैक्सी तो एक एग्जाम्पल दिया मैंने समझने के लिए। आप बिना एसेट ट्रांसफर करें किसी को भी एसेट करने से आए, अब ये क्या है इसको समझना। मान लेते हैं ये है मिस्टर वापस ए और ये है मिस्टर बी। मिस्टर बी क्या कर रहा है, मिस्टर ए क्या कर रहा है, इस बार एक एसेट इसको ट्रांसफर कर रहा है। कौन सी एसेट, मान लेते हैं बिल्डिंग। बिल्डिंग ट्रांसफर कर रहा है, किसको कर रहा है बिल्डिंग ट्रांसफर? मिस्टर ए कर रहा है किसको, मिस्टर बी को, फॉर 2 ईयर, 2 साल के लिए ट्रांसफर कर रहा है। अरे भाई ये कैसा ट्रांसफर हुआ भाई? अगर एसेट बेच रहे हो आप, एसेट हस्तांतरित कर रहे हो, बिल्डिंग इसको दे रहे हो, बेच रहे हो, तो पूरा दीजिए ना, हमेशा के लिए देंगे ना। आप किसी से कोई बिल्डिंग खरीदते हैं, कोई मकान खरीदते हैं, कोई एसेट खरीदते हैं, कोई मशीन खरीदते हैं, 2 साल के लिए खरीद सकते हैं क्या? हमेशा के लिए खरीदेंगे ना। हमेशा के लिए अगर आप कोई बेच भी रहे हो चीज तो हमेशा के लिए बेचोगे ना, 2 साल के लिए क्यों दे रहे हो? ताकि ये जो बिल्डिंग है ये 2 साल किसकी हो जाए, इसकी, फॉर 2 ईयर। और 2 साल तक इस बिजनेस, इस बिल्डिंग से जो भी इनकम होगी वो किसकी मानी जाएगी, मान लेते हैं मिस्टर बी की, ताकि ये अपना उस इनकम को बचा सके। बिल्डिंग से इनकम कैसे हो सकता है? रेंट देने से हाउस प्रॉपर्टी बचाने की कोशिश कर रहा हो। तो ये जो इनकम है ये यहां क्लब हो जाएगी। इस बिल्डिंग से जो भी इनकम होगी, मान लेते हैं कोई रेंट की इनकम होगी, तो वो उसको क्लबिंग कर दिया जाएगा, clubbing of income. उसको किसकी इनकम में मिलान किया जाएगा? ट्रांसफरर, जिसने एसेट ट्रांसफर करी है, हस्तांतरणकर्ता यानी कि मिस्टर ए की। ये था सेक्शन नंबर 61। ओके, आगे चलते हैं। और कब कब क्लबिंग होगी इनकम की? सेक्शन नंबर 60 फिर आ जाता है सीधा पहले, यह है सब्सटेंशियल इंटरेस्ट की कहानी, सारवान हित की कहानी। सब्सटेंशियल इंटरेस्ट, सारवान हित। सबसे पहले समझते हैं ये सब्सटेंशियल इंटरेस्ट क्या होता है। अगर कोई भी इंडिविजुअल होल्ड करता है 20% इक्विटी शेयर, या फिर कह सकते हैं और 20% वोटिंग पावर 20% इक्विटी शेयर या 20% voting power in any company या ऑर्गेनाइजेशन। यदि कोई व्यक्ति के पास में होल्ड करता है या उसके पास में पावर है किस चीज की, कि वो 20% वोट कर सकता है, 20% वोटिंग पावर है। वोटिंग पावर किसी को भी कंपनी में कम मिलती है, वोट देने का अधिकार किसको होता है? शेयर होल्डर को, वो भी कौन से? इक्विटी वाले। तो आप 20% इक्विटी शेयर यानी कि 20% अगर आपके पास वोटिंग पावर है, मान लेते हैं ये मिस्टर इंडिविजुअल जो है वो मिस्टर ए है, ठीक है, और इसके पास किसी एक कंपनी के अंदर कितनी पावर है? 20% वोटिंग पावर है इन ए कंपनी। मान लेते हैं कंपनी का नाम है XYZ limited. XYZ limited के 20% इक्विटी शेयर कौन होल्ड करता है? Mister A। तो इसका मतलब ये हुआ कि मिस्टर ए जो है इस कंपनी के अंदर सब्सटैंशियल इंटरेस्ट रखता है, सारवान हित रखता है। तो अब इससे क्या हो गया, अब इससे समझना clubbing of income का क्या लेना देना है। अब आपको 20% ये समझ में आ गया सब्सटैंशियल इंटरेस्ट क्या कहते हैं, तो आगे बताता हूं। देखो अब मान लेते हैं मिस्टर ए जो है उसकी स्पाउस, अब मिस्टर ए जो है मान लेते हैं अगर वाइफ है तो इसका हस्बैंड, और अगर मिस्टर ए हस्बैंड है तो इसकी वाइफ। स्पाउस मतलब जीवन साथी, अगर आप पत्नी है तो पति जीवन साथी हो गया और पति है तो पत्नी जीवन साथी हो गई, ठीक है। तो मान लेते हैं मिस्टर ए, हम इस बार हस्बैंड मान लेते हैं, मिस्टर ए की वाइफ है ना, मिस्टर ए की कौन? वाइफ, ये मिस्टर ए की वाइफ है, ठीक है। बाल कर लेते हैं थोड़ा सा, समझ जाओ आप, ओके। अब मिस्टर ए की जो वाइफ है वो इस कंपनी में, ये कंपनी है कौन सी आपकी XYZ limited. Mister A की जो वाइफ है वो इस XYZ limited के अंदर एज अ एम्प्लॉय काम कर रही है और इसको मिल रहा है रेमुनरेशन, पारिश्रमिक, यानी कि सैलरी, बोनस, कमीशन वगैरह जो भी मिल रहा है। तो ये जो रेमुनरेशन है ये मिस्टर ए की income में इसको क्लब्ड कर देंगे। यानी कि ये रेमुनरेशन किसका माना जाएगा? मिस्टर ए का माना जाएगा, उसकी वाइफ का नहीं माना जाएगा। क्योंकि मिस्टर ए के पास वोटिंग पावर है, उसका उपयोग करते हुए, पावर का उपयोग करते हुए मिस्टर ए की जो वाइफ है उसकी जॉब यहां लगवाई है उसने। उसके पास में ऐसा कोई टैलेंट नहीं है, उसके पास में ऐसी कोई स्किल नहीं है, उसके पास में ऐसी कोई डिग्री नहीं है। उसके बिना टैलेंट, बिना स्किल, बिना डिग्री, बिना कुछ मेहनत के बदले, बिना किसी चीज के इसको यहां पर एज ए एम्प्लॉय रखा गया है। क्यों रखा गया है? क्योंकि इसमें उसकी पावर है 20%, उसने अपने पावर का उपयोग करते हुए इसको एज ए एम्प्लॉय रखा है ताकि इसको क्या मिले, रेमुनरेशन मिले, इसको सैलरी बोनस कमीशन मिले। लेकिन वो इसका नहीं माना जाएगा क्योंकि इसमें कोई अगर टैलेंट नहीं है, स्किल नहीं है, तो इसका नहीं माना जाएगा। वो किसका माना जाएगा? मिस्टर ए का माना जाएगा। बट यहां पर एक पैराग्राफ और लिखा देता हूं, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। एक नोट और लिख दीजिए, वो क्या है वो देखिए। नोट ये है, if remuneration received, जो रेमुनरेशन रिसीव किया जा रहा है is attributable to the application of technical or professional knowledge and experience of spouse, यानी कि मिस्टर ए की wife, then such income is not to be clubbed। ये देखो, कहने का मतलब क्या, अगर रेमुनरेशन जो रिसीव किया जा रहा है वो जो एप्लीकेशन है, रेमुनरेशन जो रिसीव कर रहा है, कौन कर रहा है? मिस्टर ए की वाइफ। वो इसलिए कर रही है, इसलिए नहीं कि उसकी हस्बैंड का वहां पर सार्वजनिक हित है, सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, वोटिंग पावर है, उसलिए नहीं।
क्योंकि मिस्टर ए की जो वाइफ है, मिसेस ए है, उसके पास में ऐसी टेक्निकल है, उसके पास कोई प्रोफेशनल नॉलेज है, उसके पास एक्सपीरियंस है, जिसकी वजह से उसको रेम्यूनरेशन सैलरी मिल रही है और उसने अपनी मेहनत के बलबूते पर, अपने एक्सपीरियंस, अपने स्किल, अपने टैलेंट के बलबूते पर वहां पर नौकरी पाई है और टैलेंट है उसमें, इसलिए उसको पैसा मिल रहा है। अगर ऐसा है तो फिर जो income है उसकी क्लबिंग नहीं होगी, is not to be clubbed, तो वो इनकम क्लब्ड नहीं होगी। वो फिर इनकम किसकी मानी जाएगी? उसकी वाइफ की मानी जाएगी। आया समझ में? बताइए। मतलब ये हुआ, इस बार क्या हुआ, मिस्टर ए ने अपनी वाइफ को, वाइफ, मिस्टर ए ने दूसरे की वाइफ को नहीं, अपनी वाइफ को, यानी कि अपने स्पाउस को, चाहे वाइफ ए को करे चाहे ए वाइफ को करे, इसने क्या किया, मिस्टर ए ने अपनी वाइफ को ट्रांसफर कर दी कोई एसेट। एसेट, ये सेक्शन हाउस प्रॉपर्टी पे नहीं लगता, other than house property, house property के अलावा ये सेक्शन हाउस प्रॉपर्टी पे नहीं लगता, ठीक है। क्यों नहीं लगता वो आगे हम आने वाले टाइम में पढ़ेंगे। हाउस प्रॉपर्टी के अलावा दूसरी कोई भी एसेट ट्रांसफर कर दी किसने, हस्बैंड ने अपने वाइफ को, लेकिन ये जो ट्रांसफर करी है, ये अगर ट्रांसफर करी है विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन, यानी कि उस संपत्ति का जितना मूल्य है उतना उससे लिया नहीं मिस्टर वाइफ से पैसा, वाइफ से पैसा उतना नहीं लिया। मान लेते हैं 2 लाख की एसेट ट्रांसफर करी, 10,000 रुपए लिए, केवल 10,000 में एग्रीमेंट करा दिया, यानी कि बिना पर्याप्त प्रतिफल, बिना पर्याप्त प्रतिफल के अगर एसेट ट्रांसफर कर दे कोई भी स्पाउस को, अपने स्पाउस को, अगर हस्बैंड है तो वाइफ को, वाइफ है तो हस्बैंड को, दोनों पे लागू होता है, ठीक है। तो इस केस के अंदर जो एसेट है, जो भी एसेट ट्रांसफर हुई है इसको, उसकी जो इनकम है वो income एसेट नहीं, वो income, एसेट इसको बोल रख, लेकिन उसकी income की क्या हो जाएगी, क्लबिंग। किसके साथ? उसकी स्पाउस यानी कि ट्रांसफरर के साथ। यानी कि income भले ही एसेट है ये कंट्रोल करती हो, लेकिन इसके ऊपर जो भी आय होगी वो इसकी मानी जाएगी। एसेट इसको बोल तेरे पास रहने दे भले, पर income तो आपके हस्बैंड की income. हाँ, अगर कोई भी बंदा मिस्टर ए कोई भी एसेट ट्रांसफर कर देता है, किसको? किसको? सन्स वाइफ, बेटे को नहीं, अपने बेटे की वाइफ को क्या ट्रांसफर कर देता है? एसेट। और ये जो एसेट ट्रांसफर की जा रही है, ये की जा रही है विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन, बिना पर्याप्त प्रतिफल। तो इस पुत्र वधु को, सन की वाइफ को, बेटे की पत्नी को, जो भी उस एसेट के ऊपर, एसेट तो उसके पास रहने दो, लेकिन उसके ऊपर जो भी income होगी वो यहां क्लब्ड हो जाएगी। अगर कोई ऐसा करे तो। अब कोई बोले कि सर इसके तो बेटा है ही नहीं, अभी तक शादी नहीं हुई, तो नहीं हुई तो नहीं हुई। अगर कोई ऐसा करे तो clubbing of income. Okay, next वाला इन दोनों से रिलेटेड ही है, चलिए बता देता हूं। वो है सेक्शन नंबर 64, दो सेक्शन है, सेक्शन 64(1)(7), 64(1)(8। ये क्या है? ये है income arising from transfer of asset, transfer of asset for benefit of spouse और सन्स वाइफ। ये क्या है, इसको समझना, एग्जांपल से समझना, आपको समझ में आ जाएगा। ये मिस्टर पी, सॉरी मिस्टर क्या मान रहे थे, ए, हाँ मिस्टर ए बड़ा चालाक बंदा है।
मिस्टर ए की एक तो वाइफ है यहां पर, या तो मिस्टर ए की वाइफ और या फिर मिस्टर ए के बेटे की वाइफ, सन्स वाइफ। ये क्या करता है, इन दोनों को जॉब दिलानी है किसी एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। ये कोई ऑर्गेनाइजेशन है, यानी किसी व्यापार के अंदर, किसी संस्था के अंदर, किसी इंस्टीट्यूट के अंदर इनको क्या चाहिए, जॉब। अब इनको ऐसे तो जॉब मिल नहीं रही, या ऐसे तो इनको प्रॉफिट में हिस्सा मिल नहीं रहा, तो इसने क्या किया, ये ट्रस्ट है, मान लेते हैं कोई ट्रस्ट के केस में अधिकतर होता है कि इनका ट्रस्ट में हित आ जाए, इनको ट्रस्ट में जॉब मिल जाए या कुछ मिल जाए, है ना, बेनिफिट मिल जाए। तो इसने क्या किया, ये ट्रस्ट वाला ऐसे तो जॉब दे नहीं रहा था, इसमें इसने कोई एसेट ट्रांसफर कर दी। किसको ट्रांसफर कर दी, एसेट इसको, वो भी बिना पर्याप्त प्रतिफल के, विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन। इस एसेट्स को ट्रांसफर करने का मकसद क्या है, ताकि ये ट्रस्ट इन दोनों को बेनिफिट दे दे, इनको जॉब दे दे या जो भी इनको चाहिए इस ट्रस्ट के अंदर वो दे दे। तो इस केस में ये जो एसेट ट्रांसफर करी है इस ट्रस्ट को, इस एसेट्स के ऊपर, इस एसेट्स के ऊपर जो भी इनको income होगी वो income कहां इंक्लूड हो जाएगी, क्लबिंग हो जाएगी उस income के अंदर, वो क्लब्ड हो जाएगी। आया समझ में? बताओ। है उसकी income, income of minor child, हाँ, वो income किसकी मानी जाएगी? तो उसमें हमें एक सवाल पूछना पड़ेगा, whether such income is acquired by use of special skill, talent, knowledge of child. क्या ये जो income कमाई गई है, मान लेते हैं माइनर चाइल्ड यानी कि 18 साल से कम उम्र का बच्चा है, लेकिन उसने income जो कमाई है वो कैसे कमाई है भैया, उसके पास income कैसे आई, कहां से आई उसके पास? तो भैया income इसलिए आई है क्योंकि उसके पास में स्पेशल स्किल है, उसके पास में टैलेंट है, उसने कोई रियलिटी शो जीता है, उसने कोई क्विज जीती है, उसको कुछ आता है जिसकी वजह से उसने income कमाई है। अपने बलबूते अपने दम पर अगर उस बंदे ने income कमाई है, ठीक है, अपने बलबूते पर अगर उसने income कमाई है, यस यस, उसके पास ये टैलेंट वगैरह है, यस है जी, टैलेंट है, यस, नो क्लबिंग, तो उस income की हम क्लबिंग नहीं करेंगे, नो क्लबिंग, कोई क्लबिंग नहीं होगी। Income taxable in the hands of child, वो चाइल्ड की income मानी जाएगी, उस बच्चे की मानी जाएगी। बट बच्चे के पास में ऐसा कोई स्किल, ऐसा कोई टैलेंट वगैरह नहीं है, आपकी मेहरबानी की वजह से ही उसको कुछ ना कुछ income वगैरह मिल रही है। आपने उसके नाम पे कोई प्रॉपर्टी लिख दिया, कुछ उसके नाम के कुछ इन्वेस्टमेंट कर दिए, जिसकी वजह से उसको income आ रही है। माइनर चाइल्ड है, अवयस्क बच्चा है, उसके पास कोई टैलेंट नहीं है, ओके। तो फिर यहां आता है, तो यहां क्या किया जाएगा, क्लबिंग की जाएगी, Clubbing of minor child income to their, to he or her, to his parents income. तो वो जो income है वो क्लब कहाँ होगी, उसकी पेरेंट की income के अंदर, उसके माँ बाप की जो income है उसमें उस बच्चे की income शामिल की जाएगी। बट यहां पर एक सवाल आता है कि माँ बाप में किसकी income क्लब कहां करेंगे, फादर की income के अंदर और मदर की income के अंदर, किसमें क्लब करेंगे? हाँ, आपने बोला कि अगर उसने अपने टैलेंट से income नहीं कमाई है तो हम income को क्लब करेंगे, लेकिन ये दोनों सेपरेट है ना। income जो है वो किसकी income में क्लब करेंगे, क्लबिंग कहां करोगे आप, फादर की income में शामिल करोगे या मदर की income में?
तो हम देखेंगे मैरिज रिलेशन, कि उनका मैरिज रिलेशनशिप कैसा है। मैरिज रिलेशनशिप कैसा है, अच्छा है, मैरिड है, है ना, बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है मैरिज रिलेशनशिप में, कोई डिवोर्स वगैरह नहीं हो रखा है, है ना। मैरिज रिलेशन है या नहीं है? यस है, मैरिज रिलेशन है, अभी कोई डिवोर्स वगैरह नहीं हो रखा है। तो किसकी इनकम में शामिल करेंगे? उसकी इनकम में शामिल करेंगे, क्लब करेंगे जिसकी इनकम ज्यादा हो। तो हम जो क्लब करेंगे, क्लब्ड करेंगे, इनकम की क्लबिंग करेंगे, वो किसकी इनकम में करेंगे? फादर और मदर की इनकम। किसकी? जिसकी इनकम ज्यादा हो। जिसकी इनकम ज्यादा होगी उसकी इनकम में क्लब करेंगे। अगर फादर की इनकम ज्यादा है तो बच्चे की इनकम फादर की इनकम में जुड़ जाएगी, मदर की ज्यादा है तो मदर की इनकम में जुड़ जाएगी। बट मैरिज रिलेशनशिप है ही नहीं, नो मैरिज रिलेशनशिप है ही नहीं, नो, कोई मैरिज रिलेशनशिप नहीं। क्यों नहीं है? डिवोर्स हो गया है, नो मैरिज रिलेशनशिप। अगर नहीं है, अगर मैरिज रिलेशनशिप नहीं है तो फिर हमें यहां देखना पड़ेगा कि बच्चे का जो है पालन पोषण कौन कर रहा है, है ना। Who maintain the, इस केस में income of minor child, income of minor child are included, है ना, minor child included of that parent who maintain the minor child in previous year। जो बच्चे का भरण पोषण कर रहा है, यानी कि जो बच्चे को पाल पोस के बड़ा कर रहा है, उसकी इनकम में उसको माना जाएगा। जिसके पास कस्टडी है, कोर्ट ने दे रखी है प्रीवियस ईयर के अंदर, उसकी इनकम में उस बच्चे की इनकम को क्लब किया जाएगा। तो ये पूरा का पूरा चार्ट है आपका, आप इसको अच्छे से लिखना और समझना तो आपको।